अंजना जी हमने तो कोई केस नहीं किया है, किसी वकील ने केस किया है, वो वकीली जवाब देंगे, बगर मैं तथ्यों के आज बात करूँगा। अब आश्चरे का विशय है, उसमें जो चार पन्ने दिखाए गए है, उसमें एक पन्ना सेंटरल विस्ता वाला भी है, जो मैंने आज खुलासा किया है। एक पन्ना हम own up कर लेते हैं। इससे पहले भी एक चैनल में आदर्निया रोहन गुपता भाई मेरे साथ थे, वहां भी उन्होंने कहा कि ठीक है, चार पन्नों में से एक पन्ना हम own up कर लेते हैं। यह बहुत बड़ी बात है। 24 घंटे भी नहीं हुए, एक पन्ने को own up कर लेना और यह मान देना कि इसके ओथर हम है। दूसरी बात, इन्होंने का हमने तो कभी मोधी स्ट्रेन और मोधी जी को अपमानित करने का प्रयास नहीं किया। भारत को इंडियन स्ट्रेन कहके कभी अपमानित नहीं किया। मैं प्रत्यक्ष आपको प्रमान दिखाता हूँ। दूसरा ट्वीट आप देखिए। राहुल गांदी जी का दूसरा ट्वीट ये यह भी आज से 15 दिन पहले का है। उसमें वो लिखते हैं कि इंडियन कोरोना वाइरस वेलियंट रीचे स्विजर लैंड इंडियन कोरोना वाइरस वेलियंट, सशी धरूर जी का ट्वीट है when people speak of a double mutation of the Indian variant of the virus खुद आप देख सकते हैं और Indian variant को उन्होंने एकडम वेरियंट को उन्होंने एकडम ब्लॉक पर लिखा हुआ है और Congress की एक जानी मानी चहरा Sonia Pellerio ये बेटी है एक Congress की MP की उन्होंने क्या लिखा I have named the so-called Indian variant the Modi variant in honor of the person who most directly is responsible and also because the PM likes to name things after himself और ऐसे मैं 10 और tweet दिखा सकता हूँ जिसमें Modi variant, Indian variant Congress के लोग और उनके periphery के लोगों ने tweet किया हुआ है ये तो प्रत्यक्स में आपके सामने प्रस्तूत कर रहा हूँ और आज सबसे बड़ी बात है अंजरा जी चार पन्नो को लेकर केस किया गया 24 घंटे के अंदर एक पन्ने का acceptance कर लेना और मैं पूछता हूँ मैं आदर के साथ पूछता हूँ Somya Varma जी एक कारे करता है कारे करता होना कोई बुरी बात नहीं है उन्होंने अपने सोशियल मीडिया के जो भी लिंक्डिन के प्लाफॉर्म, ट्विटर के प्लाफॉर्म इनको डिलीट क्यों कर दिया क्यों महाँ से चली गई सत्य को अभी डिलीट करने के अवशिकता नहीं है सत्य को सामना करना चाहिए रोहन जी, ये मोविट पैंडमिक जब लिखा था और कही ने कही प्रधान मंत्री की जिस प्रकार से बंगाल की सत्ता लालसा रही कही ने कही एंटिसिपेट करने में हम लोग फीफल रहे कहीने कही अपने आपको विश्वगुरु 136 देशों को हल्प करने की हमारी जो महत्वा कांशाती कहीं ने कहीं वो रही और उसमें मैं कहीं कुछ गलत नहीं मानता हूँ बात यहां पे हम लोग कुल पीट के कर रहे हैं अजना जी अभी इन्होंने काफी लोगों की ट्वीट दिखा ही सब कुछ दिखा अब मैं उनकी ट्वीट कल उन्होंने ग्यारा बज के नॉमिलिट पे ट्वीट किया है जो आदमी यहां में बैठके आधिकारिक तौर पे बाजयपात के प्रावक्ता होने के नाते बात कर रहे हैं वही अगर फर्जी ट्वीट करते हैं तो मुझे बढ़ा कि उनको कुछ बोलने का अधिकार है या निए वो कह रहे हैं कि फर्जी कागज जोड़े हैं आपने इसमें ठीक आ रोप सीधा है सीधा जवाब लेते हैं स्पेसिफिक जवाब लेते हैं अधिकार है जो उन्होंने फर्जी कागज जोड़े हैं सारे के सारे उंब मेले की बात मोधी स्टेंड की बात हो यूथ कॉंगरेस के बैड रिजर करने की बात हो यह तीनों फर्जी वारा और यह डॉक्टर कल से मजबूर हो चुके हैं क्यों सेंट्रल विस्टा पे जा रह प्रूब करके दिखा है या कुंपिला सूपर स्प्रेड है यह तीन बात यह जवाब कर दिया जाए इसका क्या अर्थ है इसका बिल्कुल यह है कि जो देश के उपर दूसरा वेव डाला गया वो थोपा गया है वो मोदी सर्था ने तो अब आप लोगों ने फर्जी पेपर उसमें एड किये सवाल नंबर एक सवाल नंबर दो आपके तमाम मंत्री सर्थ टूल किट पर धर अधर ट्वीट कर रहे लेकिन समस्या देश के सामने यह टूल किट से भी बड़ी वो है जो असपतालों में जंग लड़ी जा रही है इतनी मंत्री सरा आपकर कोविड पर लिखते हैं इतनी बड़ी मुश्किल से देश गुजर रहा है कियां वही सोचल मीडिया का इस्तमाल टूल किट टूल किट पूरी कहानी हर मंत्री डेशकाप को बताएगा। यह तो सारा फेक है। कल तो नहीं कह रहे थे कि कुछ-कुछ चीजे इसमें सही है।